नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living चैनल पे और भाई जो आज का वीडियो है टाइटल से पता ही लग गया होगा आपको कि एक ही गमले में आप बहुत सारे प्लांट्स की वैरायटी कैसे इकट्ठी करके लगा सकते हो, जिससे कि आपके प्लांट तो अच्छे अच्छे ग्रो करेंगे ही करेंगे, साथ में ये जो पौधे आप अलग-अलग तरह के लगाते हो ये भी खुश रहेंगे। तो इसके लिए बस थोड़ी सी जानकारी आपको चाहिए। और ये देखिए मैंने एक ही गमले में बहुत सारी वैरायटी लगा रखी है, यहाँ तक कि जो इनके नीचे की सोइल हल्की फुल्की बची भी हुई है वहाँ भी मैंने छोटे-छोटे प्लांट्स लगा रखे हैं ताकि वो मल्चिंग का भी काम करें और जो गर्मी में इवेपोरेशन से एकदम से पानी इवेपोरेट हो जाता है तो वो भी ना हो, तो इसके लिए भी मैंने छोटी-छोटी सी घास वाले फूलों वाले पौधे लगा रखे हैं और उसके ऊपर जो ऊपर बढ़ने वाले पौधे हैं वो तो आप देख ही रहे हो। तो इसके लिए दोस्तों कुछ भी नहीं करना, आपने बड़े-बड़े गमले लेने हैं। अगर आपने मल्टी वैरायटी एक ही गमले में लेनी है, उससे क्या होता है कि ना पौधे खूबसूरत तो लगते ही लगते हैं, खुश भी रहते हैं, वो एक अलग बात है। कुछ लोग मानते हैं कि एक गमले में एक ही पौधा होना चाहिए, लेकिन अब तो भैया साइंटिफिकली भी प्रूव हो चुका है कि अगर आप एक ही अच्छे बड़े से गमले में बहुत सारी वैरायटी के पौधे लगाते हो तो उससे वो खुश तो रहते रहते हैं, साथ में उनकी जो ग्रोथ है ना वो सिंगल से ज़्यादा अच्छी होती है। तो ये देखो बात बड़ों की नहीं है, मैंने तो छोटे-छोटों में भी बहुत सारी वैरायटी के पौधे इकट्ठे कर रखे हैं। जैसे कि आप देख ही रहे हो अलग-अलग वैरायटी के सारे पौधे हैं ये। तो इसके लिए बस आपने कुछ नहीं करना, आपने जो भी गमला लेना है ना उसमें उस तरीके के पौधे आपने लगाने हैं जो कि सिमिलर सी तासीर के हों। देखो एक जैसे तो बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ कुछ ऐसे हैं जिसको कि देखो कुछ वैरायटीज हैं जिनको कम पानी पसंद है, कुछ वैरायटी है जिनको सनलाइट खूब पसंद है, है ना, पानी भी खूब पसंद है। तो उस तरह की वैरायटीज को ना आप इकट्ठा कर सकते हो। जैसे सुकुलेंट्स की कुछ वैरायटी आप उनको इकट्ठा कर सकते हो, शेड लविंग है। और इस तरीके से जो गर्मियों के पौधे हैं, ये देखो हिबिस्कस है, जैसे इसमें इसमें हो गया भाई हिबिस्कस है, कनेर है और ये सुंदर रूपा है और इसमें बोगनविला भी जरूर मिलेगा और चांदनी की कटिंग भी मैंने इसमें लगाई थी। ये देखो ये चांदनी की कटिंग, ये फोर ओ क्लॉक और आ गया। तो इसमें ना बहुत सारे पौधे हैं, तो इससे क्या होता है कि गमला तो भरा भरा, देखो मैंने कहा था ना मैंने कहा बोगनविला भी जरूर मिलेगी इसमें। तो और ये छोटी छोटी घास तो आप देख ही रहे हो, अभी कुछ ही दिन पहले मैंने लगाई थी, देखो कितनी फैल गई है ये। तो आते हैं अपनी बात पे, तो इसमें ना आपने ऐसे पौधे लगाने एक ही गमले में जो सेम सी तासीर के हो। अभी सारे पौधे जितने मैंने आपको नाम बताए हैं ना, सारे सन लविंग प्लांट्स हैं, खूब इनको अच्छा पानी चाहिए। और जो अपनी ये घास है तो वैसे भी धूप में रहने वाली है, है ना, धूप में रहेगी तो फूल खिलेंगे। तो इस तरीके से अगर आप पौधे उगाते हो ना तो आप खुद ही देखो कितनी अच्छी सबकी ग्रोथ हो रही है। और अभी कुछ ही दिन पहले मैंने आपके सामने ये छोटी छोटी सी घास लगाई थी, ये भी कितनी अच्छी फैल गई है।
और अभी तो ना ये बस ग्रो ही कर रहे हैं मतलब सारे नए नए पत्ते निकल रहे हैं। अभी तो ये फ्लावरिंग पे आए भी नहीं है, ये अच्छे से ग्रो भी नहीं किए हैं, तब भी देखो कितना अच्छा अपना गमला भर गया है। और जब सारे के सारे ये मेंटेन हो जाएँगे और खूब अच्छे अपनी ग्रोथ के बाद ये फ्लावरिंग पे आएँगे तो तो कितने खूबसूरत लगेंगे। और ये देखो मैंने सारे के सारे बालकनी में ना इसी तरीके से पौधे लगा रखे हैं आ, सारे आ, बहुत सारी वैरायटी के इकट्ठे कर करके। ये देखो ये वाला कोने वाला भी देखो, इसमें मैंने ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन लगा रखी है, कई तरह की वाइन है इसमें ताकि इकट्ठी होके ना अच्छे से चले। एस्पेरेगस की भी है वाइन इसमें, शमी का प्लांट है, ये बोगनविला की बेल है, और भाई इसमें कनेर का पौधा है, हिबिस्कस का प्लांट है, तो बहुत सारी वैरायटी है इसमें। तो ये देखो सारी की सारी खूब अच्छी चल रही है, खूब अच्छे से ग्रो भी कर रहे हैं। देखो कितने बड़े बड़े हो गए हैं प्लांट, बस अब ये तो फ्लावरिंग पे ही आने वाला है। तो ऐसा नहीं है कि कि एक ही गमले में एक ही पौधा हो। अगर आप मल्टी वैरायटी एक बार ना आप एक्सपेरिमेंट करके देख लो, एक गमले में दो चार वैरायटी बड़े से गमले में ना इकट्ठी लगा के देखो, तो आपको वो प्लांट ज्यादा खुश नजर आएँगे जो इकट्ठे होके लगाए होंगे ना आपने, बजाय कि जो आपके अलग अलग पौधे होंगे। एक रियली करके देखना, एक्सपेरिमेंट करने में तो कोई वो नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप पौधे लगाते हो ना तो मल्टी वैरायटी तो आपकी इकट्ठी होती होती है प्लांट की, साथ में ना देखने में बहुत सुंदर लगते हैं ये। अब ये देखो इस गमले में अलग अलग रंगों के फूल खिलेंगे, घास में तो उगने लग गए हैं, बोगनविला की बेल में लगाएँगे, हिबिस्कस में अलग कलर आएगा, कनेर में अलग कलर आएगा, चांदनी का व्हाइट कलर होगा, और और भी पता ही नहीं लग रहा अभी तो क्या क्या है इसमें। और इसमें भी ऐसे ही देखो, इसमें है भी वो थनबर्जिया, वो पर्पल कलर का फूल आता है ना जिसमें नीली बोलते हैं जिसको, घास भी अपनी उगी है, इसमें फूल आने लग जाएँगे अब। हिबिस्कस की भी एक दो वैरायटी है इसमें, और भी बोगनविला की बेल जरूर होगी इसमें, मैं कटिंग से लगाती रहती हूँ। और अब आते हैं अभी नेक्स्ट पे। अब आप कहोगे फलों वाले पौधों के लिए, फलों वाले पौधों को भी देखो मैंने कवर अप कर रखा है। फलों वाले पौधों के साथ आपको ना फूलों के लगाने बहुत जरूरी हैं, और ये एक नेचुरल आपके पोलिनेशन का काम करते हैं। क्यों? क्योंकि फूलों वाले पौधों पे मधुमक्खियां आएँगी, तितलियां आएँगी, और यही पॉलिनेटर्स होते हैं छोटे-छोटे। अब इससे क्या होगा, जैसे वैसे अगर अकेला लगा देंगे फलों वाला पौधा तो इसमें क्या पता फ्लावरिंग हो, फ्रूटिंग हो ना हो, लेकिन अगर आप ये जैसे फूलों वाले पौधे लगाते हो ना, जैसे देखो मैंने लगा रखे हैं, सारे भर रखे हैं ये, इसमें मैंने मिर्च के भी कुछ बीज डाले थे, वो हेल्पिनोज, हेल्पिनोज नहीं होती, उसके बीज डाले थे, तो अब ये देखो वो भी उगाए हैं। और पीछे मैंने वो घास सी लगा रखी है, मैक्सिकन पेटूनिया इसमें लगे हुए हैं, और नींबू का तो आप देख ही रहे हो। तो इससे क्या होगा ना कि पॉलिनेटर्स जब इन प्लांट्स पे आएँगे तो वो नींबू के उस पर बैठेंगे तो नेचुरली आपके प्लांट ग्रो करेंगे और फूल के बाद फल आएगा ही आएगा। और ये देखो अब चलते हैं दूसरी साइड, यहाँ भी देखो मैंने कितने सारे हॉरिजॉन्टल इनमें गमलों में ना बहुत सारी वैरायटी इकट्ठी कर रखी है। ये देखो सुंदर रूपा दिख रहा है आपको, इसमें मैंने अनार का भी लगाया था, ये लिली के बल्ब में काट रखे मैंने, छोटी छोटी घास भी आपके सामने लगाई थी। और क्या है इसमें, अनार का है, हिबिस्कस का है, सुंदर रूपा का है, ये आम का है भाई, ये मैंने गुठली से ही उगाया था पिछली बार, और इसमें भाई गोरी चोरी भी लगा हुआ है। तो इस तरीके से अगर आप प्लांट लगाते हो ना तो आप देखो किसी भी प्लांट में कोई आपको मुरझाहट नजर आती हो या कोई दुखी हो रहा हो, तंग हो रहा हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मल्टी वैरायटी अगर आप एक ही गमले में रखते हो ना तो बहुत खुश रहते हैं पौधे। और इसमें भी भाई देखो हिबिस्कस लगा हुआ है खूब बढ़िया वाला, और इसमें ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन है जिसको कि मैं अभी छोटा ही रख रही हूँ, जैसे झाड़नुमा सा, मैं इसकी बेल नहीं बना रही। तो इस तरीके से पौधे लगे हुए हैं, आप अपने आप देखो, देखो सारे कितने अच्छे चल रहे हैं। और बिल्कुल सुबह सुबह का टाइम है, अभी तो खैर मैं इनमें पानी नहीं दूंगी, शाम को मैंने दे दिया था। और सुबह फिर ये खूब अच्छे से ना तैयार हो जाते हैं सुबह की गर्मी को बर्दाश्त करने के लिए। अभी देखो ये कैलन कोई था, है ना, इसमें तो फूल आएंगे नहीं, और इसके साथ मैंने घास लगा दी थी जहाँ जहाँ मुझे जगह मिली। तो मेरे सारे जो गमले हैं ना ऐसे ही मिलेंगे, खूब सारे पौधे के गमले मिलेंगे। जैसे इसमें ऑरेंज का भी लगा हुआ है, ये लेंटाना का है, और भी बोगनविला की बेल भी है इसमें, छोटी छोटी घास वाले फूल भी हैं, रेन लिली के बल्ब हैं, और दूसरे अमरालिस के भी हैं, और ये मैक्सिकन पेटूनिया भी लगा हुआ है, ये तो दिखा ही नहीं था। और भी और क्या इसमें, और पर्पल हार्ट भी, ओ भाई ये तो दिखा ही नहीं। तो बहुत सारे पौधे लगे हुए हैं, देखो सारे कितने खुश हैं, है ना। और देखो छोटा सा गमला है, ये देखो ये भी कितने खुश हैं, ये भी कितने खुश हैं, सारे के सारे खुश हैं। तो एक बार ना आप लगा के देखो, जिसको डर लगता है ना मल्टी वैरायटी इकट्ठी करने में एक ही गमले में, एक गमले में करके देखो, फिर आपको ना एक्सपीरियंस हो जाएगा और फिर आप इसी तरीके से उगाओगे। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.